रतलाम नामली सिमालिया ग्रामीण क्षेत्र के रेलवे के अंडर ब्रिज निर्माण कार्य के दौरान जस्ट बॉक्स लगाते समय अचानक मिट्टी धंसने से एक मजदूर मिट्टी के अंदर दब गया। मौके पर उपस्थित रेलवे के अधिकारी एवं मजदूरों के द्वारा रेस्क्यू कर मजदूर को बाहर निकाला गया और रतलाम उपचार के लिए रवाना किया गया। बताया जाता है कि तीन अन्य मजदूर तत्काल सुरक्षित बाहर आ गए थे। उल्लेखनीय है कि विगत 25 नवंबर से ब्रिज के निर्माण का कार्य चल रहा है और आज रतलाम मंदसौर नीमच रेल लाइन को प्रातः 9 बजे से 7 बजे तक के लिए बंद रखा गया है तथा युद्ध स्तर पर कार्य किया जा रहा है। इसी दौरान यह हादसा हो गया। मौके पर करीब 300 से 400 मजदूर काम कर रहे थे तथा ब्रिज निर्माण के कुछ अधिकारी भी मौके पर मौजूद थे।